Hello dear students, welcome once to Computer Tech Academy. मैं हूं कृतिका पांडे और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं generations of computer. Last class में हम लोगों ने computer के टाइप्स वगैरह पढ़े, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। तो फिलहाल हम जनरेशन पढ़ने वाले हैं। जनरेशन मीन्स होता है पीढ़ी, तो किसी भी चीज की पीढ़ी को हम जनरेशन कहते हैं। अब computer में generations अभी तक की जो generations आई हैं वो पांच generations आई हैं अभी, मतलब लेटेस्ट जनरेशन है फिफ्थ जनरेशन। अब generations इसमें कैसे बनी, तो इसमें क्या हुआ कि जब भी एक नई नई टेक्नोलॉजी आती गई, जब भी टेक्नोलॉजी का अपडेशन होता गया तो उसे एक नई generations जनरेट कर दिया गया। इस तरीके से अभी तक की जो generations हैं वो फाइव जनरेशन है। तो चलो हम लोग एक बार देख लेते हैं। हमने कहा यहाँ पे एक डायग्राम बना के रखा है जिसमें कुछ आपको यहाँ पे generations के ईयर वगैरह देखने को मिल जाएंगे इस तरीके से, जैसे first second third fourth fifth ये generations है। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले जनरेशन जो है उसमें जो टेक्नोलॉजी थी वो थी vacuum tube. इस टेक्नोलॉजी से ही 1945 से 1955 तक जो computers आए उनमें vacuum tube टेक्नोलॉजी का यूज होता था। और vacuum ट्यूब कुछ दिखने में इस तरीके के थे, जिसका डायग्राम आपके सामने है, ये आपके सामने vacuum tubes हैं। अब इनके बारे में कुछ हम लोग पॉइंट समझ लेते हैं कि computer कितने बड़े थे, क्या होता था, तो वो चीजें हम पॉइंट में लिखेंगे और आप उन्हें अपनी कॉपी पे जरूर नोट करिएगा। तो फर्स्ट जनरेशन की अभी हम लोग बात कर रहे हैं। फर्स्ट जनरेशन में क्या होता था कि इसके जो सिस्टम फर्स्ट जनरेशन के जो computer थे वो साइज में बहुत ही ज्यादा बड़े थे, उसको ऑपरेट करने के लिए कई लोगों की जरूरत पड़ती थी। तो इनका जो साइज था वो अप्रॉक्स था फिफ्टी इंटू थर्टी, मतलब पचास बाई तीस, ये इनका साइज था। अगर आप इनके वेट की बात करेंगे तो जो वेट हुआ करता था वो था थर्टी टन। कितना? थर्टी टन इनका वेट हुआ करता था। इन सब चीजों को आप नोट करते रहिएगा। तो तीस टन इनका वेट हुआ करता था। और अगला जो पॉइंट है वो ये है कि ये जनरेशन के जो computer थे वो बहुत ही ज्यादा हीटफुल थे, मतलब इन वो बहुत ही ज्यादा हीट जनरेट करते थे। नेक्स्ट इसका है कि ये मोस्ट कॉस्टली थे, सबसे ज्यादा महंगे ये थे computers. तो ये चार पॉइंट ये हो गए। अगला पॉइंट और समझ लेते हैं कि इसमें magnetic tape का यूज किया जाता था। इसका magnetic tape को एज ए इनपुट इसमें यूज किया जाता था। ये आपके इतने पॉइंट्स, पांच पॉइंट्स हो चुके हैं। और इसके बाद में जो अगला पॉइंट है वो ये है कि इस जनरेशन्स के जो computers थे वो एसी करंट जनरेट करते थे और इसमें मशीन लैंग्वेज में काम किया जाता था। आजकल तो सिस्टम पे काम करना बहुत आसान है क्योंकि हम लोग असेंबली लैंग्वेज यूज करते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वगैरह, तब पर तब मशीन लैंग्वेज का इसमें यूज किया जाता था। तो ये कुछ पॉइंट्स इनको आप जरूर नोट डाउन करिए। और इसी तरीके के computer 1945 से 1955 तक आए। इसमें जो computers आए थे सबसे पहले, उन computers का नाम हम यहाँ पे नोट कर दे रहे हैं। सबसे पहला computer जो था वो था इनियाक। इनियाक की फुल फॉर्म होती है electronic numeric integrated automated computer. And second जो था वो था EDVAC, electronic discrete variable automated computer. And third है EDSAC, electronic delay storage automated computer. And fourth जो है वो है यूनिवैक। यूनिवैक मतलब यूनिवर्सल ऑटोमेटेड computer. ये computers इस जनरेशन में सबसे पहले आपके बने थे। तो ये पॉइंट्स आप अपने पास नोट कर लीजिए, फिर हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये आपने देखा कि पहले जनरेशन के जो computer हुआ करते थे वो काफ़ी कॉस्टली और काफ़ी साइज में बड़े हुआ करते थे। और दूसरी चीज़ ये कि ये सिंगल यूज़र हुआ करते थे, इन पे एक ही यूज़र आपको काम करने के लिए मिलता था। अगली जो जनरेशन है हमारी वो है सेकेंड generation. सेकेंड generation मतलब इसमें transistors, इसमें जो टेक्नोलॉजी थी वो transistors थे। इसी टेक्नोलॉजी पे 1955 से 1964 तक आपके computer सारे यूज किए गए। Transistors में क्या हुआ कि इनका जो साइज हुआ वो क्या हुआ कि स्मॉलर हो गए ये than first generation, smaller than first generation, मतलब पहली generation के कंपैरिजन इनका साइज जो था वो हाफ हो गया। तो एक तो ये चीज हो गई। दूसरी चीज क्या हुआ कि इनका वेट भी कम हो गया और ये सब होने से क्या हुआ कि ये फास्टर हो गए फर्स्ट जनरेशन के कंपैरिजन। क्या हो गए, उनसे ये तेज स्पीड में काम करने लग गए। Then second generation में, उसमें फर्स्ट जनरेशन में magnetic tape यूज होता था, इसमें punch cards यूज होते थे एज अ इनपुट। उसके बाद इसमें जो आपके computer बने वो computer थे इसमें आपका C D C, I B M fourteen zero one etcetera. तो इस तरीके के computer इसमें यूज किए गए हैं I B M fourteen zero one. और अगला पॉइंट इसमें ये बनता है कि इस जनरेशन में फोर्ट्रेन, जो कि एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, फोर्ट्रेन एंड कोबोल लैंग्वेज भी डेवलप हुई। फोर्ट्रेन एंड कोबोल लैंग्वेज इसमें डेवलप हुई। तो ये पॉइंट्स सेकेंड जनरेशन के हैं, इनको आप अपने पास नोट कर लीजिए। अब हम बढ़ते हैं थर्ड जनरेशन की तरफ। तो आप देख रहे हैं कि हर एक जनरेशन में धीरे-धीरे सारी चीज़ें अपडेट होती चली जा रही हैं। तो अब थर्ड जनरेशन के जो computers थे उनमें यूज होती थी integrated सर्किट, जो कि एक टेक्नोलॉजी है। तो integrated सर्किट से जो Computers बने थे वो 1964 से 1974 तक इसी टेक्नोलॉजी से ही कंप्यूटर बनते रहे। और इस टेक्नोलॉजी में क्या हुआ कि जो इनका जो साइज़ था वो और ही ज़्यादा स्मॉलर हो गया, मतलब उन लोगों उन जनरेशन के कंपैरिजन इसका साइज़ और छोटा हो गया। अब जब साइज़ इसका छोटा हो गया तो ऑफ कोर्स ये हुआ कि इसमें ये फास्टर हो गए, उनसे मतलब सेकेंड जनरेशन से भी और ये फास्ट हो गए। और एक अच्छी चीज़ इसमें आई, इसमें माउस और कीबोर्ड का यूज़ होने लगा। थर्ड जनरेशन में माउस और कीबोर्ड का यूज़ होने लगा। तो इस तरीके की ये हमारी थर्ड जनरेशन थी। थर्ड जनरेशन में जो कंप्यूटर आए थे उनका नाम बता देते हैं आपको। एक तो हनीवेल, ये हम आपको कुछ कुछ एग्जाम्पल बताते चल रहे हैं ताकि आपको याद रहे कि किस जनरेशन में ये आए थे। हनीवेल 6000 और आईबीएम 360 एक्सेट्रा, ये इसमें computers आए थे। तो ये थर्ड जनरेशन है। देन हमारी अब नेक्स्ट जनरेशन की बात करते हैं। नेक्स्ट जनरेशन है फोर्थ जनरेशन, इसको आप नोट डाउन जरूर करते रहिएगा। तो अगली हमारी जो जनरेशन है वो है फोर्थ जनरेशन, वो है हमारी माइक्रो प्रोसेसर। फोर्थ जनरेशन में जो टेक्नोलॉजी आई थी वो माइक्रो प्रोसेसर थी। माइक्रो प्रोसेसर 1975 से 1989 तक आपके यही माइक्रो प्रोसेसर ही यूज हो रहे थे। माइक्रो प्रोसेसर आने से क्या हुआ कि सिस्टम का जो एक बेसिकली ये सिस्टम जो थे वो और भी सस्ते हो गए, क्योंकि ये साइज इनका जो था वो काफी स्मॉल हो गया। और एक अच्छी चीज ये हुई इसमें कि इस ये मल्टी यूजर थे, मतलब इसमें हमें कई सारे यूजर इसमें काम कर सकते थे और इनका जो स्पीड थी वो बहुत ही ज्यादा फास्ट हो गई। माइक्रो प्रोसेसर की वजह से सिस्टम का साइज तो काफी अच्छा हो गया, माउस कीबोर्ड सब यूज किया जाता था, फास्ट भी हो गए और आपका साइज भी इसका छोटा हो गया और ये मल्टी यूजर्स हमें इसने प्रोवाइड किया। इसमें हम एक मतलब अभी तक क्या हुआ था, तीनों जनरेशन्स में सिंगल यूजर सिंगल यूजर मिल रहा था, इसमें हमें मल्टी यूजर की फैसिलिटी मिल गई। तो इसमें जो हमारे सिस्टम्स जो आए वो थे पीडीपी और क्रेवन, क्रेवन जो कि एक सुपर कंप्यूटर है। तो इस तरीके के computers इसमें आए, तो ये हमारी फोर्थ जनरेशन हुई, है ना। तो फोर्थ जनरेशन का अगर देखा जाए तो हम आज भी इस जनरेशन को यूज कर रहे हैं फिफ्थ जनरेशन के साथ में। तो ये हमारी फोर्थ जनरेशन और अगले अब हम बात करते हैं फिफ्थ जनरेशन। फिफ्थ जनरेशन आप देख रहे हैं कि ये है हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत ही अच्छी एक जनरेशन है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर आपको ऐसे नहीं समझ आ रहा है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मीन्स होता है रोबोटिक्स। रोबोट्स आपने देखे हैं, खूब सुने हैं, मूवी भी देखी होगी, नहीं देखी हो तो जरूर देख लेना, टेक्नोलॉजी बेस्ड बहुत अच्छी वो मूवी है। तो रोबोट्स जो होते हैं वो फिफ्थ जनरेशन का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। फिफ्थ जनरेशन में आई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो कि 1989 से प्रेजेंट है और इनफैक्ट ये प्रेजेंट से नेक्स्ट है।
क्योंकि टेक्नोलॉजी बढ़ती रहेगी और इतना ज़्यादा आजकल मशीनें मतलब मशीनों से इतना काम कराया जा रहा है कि ह्यूमंस का आजकल काम बहुत कम हो गया है। तो जो फिफ्थ जनरेशन है इसके हम आपको कुछ एग्जाम्पल बता देते हैं। इस जनरेशन में मान लिया सबसे पहले फिफ्थ जनरेशन का एग्जाम्पल आपने अलेक्सा बहुत सुना होगा। अलेक्सा किसकी असिस्टेंट है? ये अमेज़न के असिस्टेंट है। और आप लोगों ने सुना होगा कि अलेक्सा से हम लोग बात करते हैं, हाल चाल पूछते हैं, हेलो अलेक्सा कैसे हो, ये सब सारी बातें वो करती है। तो वो क्या है, एक, एक तरीके का रोबोट है। तो वो है फिफ्थ जनरेशन का एग्जाम्पल। सेकेंड हम देखें तो जैसे सिरी, सिरी किसका असिस्टेंट है? सिरी एप्पल का असिस्टेंट है, इसका भी सेम है। थर्ड देख लें तो जैसे हम लोग ज्यादातर यूज करते हैं, एंड्रॉइड फोन के यूजर ज्यादा हैं, तो गूगल असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट तो ये तो पता है कि ये गूगल का ही है। इससे भी कोई भी काम कहो कि ये हमें, अ, यूट्यूब ओपन कर दो या फिर हमारे फ्रेंड को आप कॉल कर दो या जो भी आप इससे कहोगे वो काम आपका तुरंत करेगी। तो ये क्या है, ह्यूमंस के जैसे काम कर सकते हैं आप जो भी इनसे बोलोगे, क्योंकि बेसिकली क्या है ये रोबोट्स हैं, तो इन्हें ऐसा प्रोग्रामिंग करके तैयार किया जाता है। तो फिफ्थ जनरेशन जो है वो फोर्थ जनरेशन के साथ मिलके दोनों ही जनरेशन का आजकल हम लोग यूज कर रहे हैं, माइक्रो प्रोसेसर भी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी। तो आई होप आप लोगों को जनरेशन से रिलेटेड सारे डाउट्स तो क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि कोई चीज़ रह गई है या आपको कुछ समझ नहीं आया है, या फिर अगर मुझे किसी और वीडियो पे किसी और, अ, टॉपिक पे कोई वीडियो बनाना चाहिए, तो आप लोग हमें ज़रूर सजेस्ट करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। फिलहाल हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग अपनी तैयारी कंटिन्यू रखिए। All the best, have a nice day.